थोड़ा इधर देखिए ये हमारे कहा गये नेपाली जाब नेपाली जी तेले किया और यहाँ पर है हाँ ये जो लाल-लाल इधर भी लाल है इधर भी लाल है सर जी एक बात बताईए ये जो अभी कह रही थी छट पे सोया था बहनोई वही है मैं तने समझके सो गई राणा जी मुझको माप करना गलती मारे से हो गई हमको एक बाद बताईए रिया जी ये गलती हुई कैसे थोड़ा सा परदास किजिए सर थोड़ा सा ये गलती हुई कैसे जब इनको पता है सर जी बहनोरी कहा सोया था छहत पे उनको पता है उनको पता है फिर गलती आप से कैसे हो गए रिया जी एक बात मैं कहना चाहूंगा इस गाने पर इनके इस बोल पर द्ध्यान से सुनिएगा मज़ा आएगा तो थोड़ा ताली बजा दीजिएगा जी अभी नहीं अभी नहीं एडवांस में नहीं सर्थ कहना ये है कि जब आग लगाई अपने हाथों से तो रोने की जरूरत क्या थी कि आग लगाई अपने हाथों से तो रोने की जरूरत क्या थी अरे दाग लगाई अपने चुनर में तो धोने की जरूरत क्या थी अरे लोक लज्जा हया सर्म जब हिंदुस्तान का कहना है तो इसे खोने की जरुरत क्या थी और तुझे मालूम था तुझे मालूम था कि तेरा बिस्तर नीचे लगा है तो छट पे जाके सोने की जरुरत क्या थी चत्पे ये सोया था बहनोई गल्ती मारे से हो गई एक बार जोर दर ताली हो जाए और आईए साहब आगे बढ़ने से पहले एक पैगाम आपके नाम हो जाए और तमाम महबबत करने वालों से एक बात कहना चाहूंगा बड़े कश्ट है महबबत में बड़ी परिशानी है बड़े ही परिशित्यों का सामता करना पड़ता है है की नहीं इसलिए आप तमाम चाहने वालों से कहना चाहूंगा कि कभी प्यार मत करना उदासी हो गई उदासी आ गई कि कभी प्यार मत करना और हो जाए तो इनकार मत करना कि कभी प्यार मत करना और हो जाए तो इनकार मत करना अरे निभास को तो ही प्यार करना बरना किसी की जिंदगी बरवाद मत करना महबबत करने वालो लेकिन एक बात बदा दू अगर प्यार करना ही है तो निर्मा सफ बाले प्ललकी से करो जो अक्सर कहती है पहले इस्तिमाल करो फिर विश्वास करो जी सब आईए एक और प्यारा से डांस प्रवांस भरे अंदाज में आपके खित्मत पेश है और आ रही है मिश्श निशास पहिवा इस्टार्ट किया जाच